आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक और नई वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्था द्वारा विकसित गेहूं की नवीनतम किस्म dbw 327 के बारे में, जिसे ही करण शिवानी के नाम से भी जाना जाता है। इसके उत्पादन की विशेषताओं के बारे में बात करें तो उनासी दशमलव चार क्विंटल प्रति हेक्टर के हिसाब से इसका उत्पादन मिलता है, जो कि एच डी उनतीस सड़सठ से पैंतीस दशमलव तीन परसेंट अधिक है और एच डी तीस छियासी से तेरह दशमलव छः परसेंट अधिक है। और इसकी जो अधिकतम उत्पादन है ये सतासी दशमलव सात क्विंटल प्रति हेक्टर के हिसाब से इसका उत्पादन मिलता है। इस वैरायटी के कुछ गुणों के बारे में बात करें तो इस वैरायटी में आयरन उनचालीस दशमलव चार पी पी एम पाया जाता है। उसी के साथ में अगर जिंक के बारे में बात करें तो इसमें जिंक चालीस दशमलव छः पी पी एम पाया जाता है। अगर चपाती का स्कोर देखा जाए तो सेवन पॉइंट सिक्स सेवन इसका चपाती का स्कोर है और भी कई ऐसे गुणों से ये वैरायटी भरपूर है। इसी कारण से ये वैरायटी गेहूं के कई उत्पादों के लिए उपयुक्त है। अब हम बात कर लेते हैं dbw 327 की विशेषताओं के बारे में। तो इसके बाली निकलने का जो समय है ये संतानवे से अंठानवे दिनों का है। अगर इसकी ऊंचाई की बात करें तो पंचानवे से एक सौ एक सेंटीमीटर तक इसकी हाइट होती है। अगर आपको इसकी हाइट ज़्यादा नहीं चाहिए और आपके क्षेत्र में अगर हवा पानी की थोड़ी ज़्यादा समस्या रहती है तो आप इसमें लियोसिन का उपयोग करके भी इसकी हाइट को, इसके ग्रोथ को रोक सकते हैं। अगर हज़ार दानों का वजन देखा जाए तो सैंतालीस से अड़तालीस ग्राम होता है। पकने की समय अवधि देखी जाए तो एक सौ तिरपन से एक सौ छप्पन दिनों की है। अगर आपके क्षेत्र में मूंग की फसल सोइंग की जाती है तो आपको इसको समय से ही लगाना है। अगर समय से नहीं लगाओगे तो आपकी अगली फसल नहीं आ पाएगी। उसी के साथ में अगर इसके सिंचाई के बारे में बात करें तो इसमें पाँच से छः सिंचाई देना पड़ सकता है। अगर आपकी हल्की मिट्टी है तो आपको इससे अधिक भी सिंचाई करना पड़ सकता है। उसके साथ में इसके बुआई का सही सही समय अगर देखा जाए तो 20 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर तक ही आप इस वैरायटी की सोइंग कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा लेट हो गए आप तो उधर प्रोडक्शन में आपको कमी आएगी। उसी के साथ में इसकी उपज के बारे में बात करें तो इकतीस दशमलव छः क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी उपज मिलती है और अगर अधिकतम देखी जाए तो पैंतीस दशमलव जीरो आठ क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका आपको एवरेज मिल सकता है। कौन कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जिसमें कि इस वैरायटी को अपने को लगाना चाहिए? तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उत्तरी पश्चिमी भारत के मैदानी क्षेत्र, जिसमें कि पंजाब आता है, हरियाणा आता है और राजस्थान आता है। राजस्थान का अगर कोटा डिवीज़न और उदयपुर डिवीज़न को छोड़ दिया जाए तो बाकी पूरे राजस्थान में आप इसे लगा सकते हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बारे में बात करें तो झांसी डिवीज़न को छोड़कर आप बाकी सारी जगह में लगा सकते हैं। अगर जम्मू कश्मीर के बारे में बात करें तो जम्मू और कठुआ ज़िलों में आप इसे लगा सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के बारे में बात करें तो ऊना ज़िले और पापती घाटी में इस वैरायटी को आप आसानी से लगा सकते हैं। उत्तराखंड के बारे में बात करें तो तराई क्षेत्र में भी आप इसे आसानी से लगा सकते हैं। और अगर आपके पास और इस वैरायटी का एक प्लस पॉइंट है जिसे कि मैं आपको बताना भूल गया, इस वैरायटी का जो प्लस पॉइंट है ये है कि उच्च तापमान और सूखे के प्रति ये वैरायटी थोड़ा सा रेजिस्टेंट कर डेवलप करती है, या फिर इस वैरायटी में सूखे और तापमान को सहन करने की क्षमता अधिक मात्रा है। तो अगर आपकी सॉइल, अगर आपकी जो मिट्टी है, आपकी जो सॉइल है अगर थोड़ी सी हल्की भी है तो आप इस वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं। बाकी आज की वीडियो में इतना ही। एंड तक वीडियो वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।